ADANI GROUP को लेकर रिपोर्ट जारी करने के बाद अब HindenburgResearch ने ट्विटर के पूर्व चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर यानी कि सीईओ JackDorsey की पेमेंट कंपनी BlockInc पर फ्रॉड करने का आरोप लगाया है। American short seller firm HindenburgResearch ने JackDorsey की कंपनी BlockInc पर आरोप लगाते हुए कहा कि JackDorsey की कंपनी ने फर्जी तरीके से अपने यूजर्स की संख्या बढ़ाई है और साथ ही ये भी आरोप लगाया कि कस्टमर एक्विजिशन कॉस्ट को कंपनी ने कम कर दिया है। इस रिपोर्ट के आने के बाद से ही BlockInc के शेयरों में बड़ी गिरावट देखने को मिली और कंपनी के शेयर 20% गिर गए हैं। इतना ही नहीं, इस रिपोर्ट से JackDorsey की संपत्ति पर भी असर पड़ा है और JackDorsey 52.6 करोड़ डॉलर्स गंवा चुके हैं। ब्लूमबर्ग बिलियनियर्स इंडेक्स के अनुसार 11% गिरावट के बाद अब उनकी संपत्ति 4.4 बिलियन डॉलर हो गई है। Hindenburg की वेबसाइट पर जारी हुई इस रिपोर्ट में कहा गया है कि BlockInc के खिलाफ दो साल तक की गई जांच से पता चलता है कि कंपनी ने व्यवस्थित रूप से डेमोग्राफिक्स का फायदा उठाया है, जो गलत है। इस रिपोर्ट की माने तो BlockInc ने निवेशकों को गुमराह किया है और तथ्यों के साथ खिलवाड़ किया है। गौरतलब है कि सोशल मीडिया कंपनी Twitter के को फाउंडर रहे JackDorsey ने BlockInc की स्थापना 2009 में की थी और Hindenburg ने इससे पहले ADANI GROUP पर भी फ्रॉड के आरोप लगाए थे, जिसको लेकर अभी भी विवाद जारी है।